सभी भाइयों को, दोस्तों को मेरा नमस्कार। मैं हूं प्रकाश और आप सभी को यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे इस प्रकार का सिंपल सा डिजाइन को किस प्रकार से बनाएंगे। पूरा स्टेप जानने के लिए लास्ट तक वीडियो को वॉच करिए तो पूरा समझ में आ जाना है। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। मैं अपना न्यू पेज में आ चुका हूँ। सबसे पहले तो टूल बॉक्स में से रेक्टेंगल टूल को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल के साथ में इस तरह से स्क्वायर बना लेते हैं, पी प्रेस कर देंगे और यहाँ पर डाल देता हूँ फोर्टी फाइव और इंटर प्रेस करेंगे, इस तरह से बन जाएगा। वापस टूल बॉक्स में से फ्री हैंड टूल को सिलेक्ट किया मैंने और इस तरीके से एक लाइन बना लेनी है यहाँ तक और पी प्रेस कर देनी है। मैं इसको छोटा कर लेता हूँ। चलिए थोड़ा सा मैं इंक्रीज करूँगा शिफ्ट के साथ में इस तरह से लगभग, ठीक है। इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से कंटूर टूल ले लिया मैंने, यहाँ पर फोर्टी डाल दिया मैंने और यहाँ पर क्लिक करेंगे, इस तरह से एक डुप्लीकेट मैंने बना लिया। चलिए वापस टूल बॉक्स में जाएंगे और यहाँ से फ्री हैंड टूल ले लेंगे और यहाँ से एक लाइन बनाएंगे इस तरीका से और इधर से भी एक लाइन बनाते हैं इस तरीका से लगभग, ठीक है। और यहाँ पर भी एक लाइन बना देता हूँ, इसको मैं शिफ्ट के साथ में बड़ा कर देता हूँ लगभग, ठीक है। कंट्रोल ए और जी कर देता हूँ, ठीक है। अब इसको जूम कर लेना है, थोड़ा सा मैं इधर करूँगा। यहाँ से सिलेक्ट करेंगे स्मार्ट फिल टूल आपको मिल जाना है। यहाँ पर डिफ़ॉल्ट कलर फिलहाल के लिए अप्लाई करेंगे और इन सारे को डिलीट कर देता हूँ, इसको और इसको शिफ्ट के साथ में और वेल्ड कर देता हूँ, छोटा कर लेता हूँ। पूरा सेलेक्ट करेंगे और इसका एक डुप्लीकेट इस तरीके से घुमाएंगे, कंट्रोल के साथ में राइट क्लिक करेंगे कॉपी हो जाएगा। इसको इस तरीके से ड्रा करेंगे, कंट्रोल के साथ में सामने कर देता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा मैं इधर करूँगा लगभग यहाँ तक सही है। इसको कंट्रोल ए करके पूरा सेलेक्ट और फिल कलर को रिमूव कर देता हूँ, इधर कर लेता हूँ। वापस मैंने सेम टूल को सेलेक्ट किया, स्मार्ट फिल टूल, और इस तरीका से इसको कलर कर देता हूँ पूरे को। चलिए ठीक है। अब इसको और इसको एक साथ में यहाँ से वेल्ड करेंगे और इसको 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 एक साथ में वेल्ड कर दिया मैंने और इसको और इसको एक साथ में, चलिए ठीक है, इसको और इसको एक साथ में वेल्ड कर दिया। मैं जूम कर लेना है एक बार यहाँ पर, ठीक है। इसको सेलेक्ट करेंगे इस वाले पार्ट को और आउटलाइन को इंक्रीज करेंगे ट्वेल्व, कंट्रोल शिफ्ट क्यू करेंगे और शिफ्ट के साथ में इधर सेलेक्ट करेंगे और ट्रिम कर देता हूँ। इस तरह से ट्रिम हो चुका है। ऊपर कर लेता हूँ, इसको भी इसी प्रकार से मैं इंक्रीज करूँगा ट्वेल्व आउटलाइन को, कंट्रोल शिफ्ट क्यू करेंगे, शिफ्ट के साथ में इधर सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से ट्रिम करेंगे। मैं इसको हटा देता हूँ, ट्रिम हो चुका है। और एक काम कर देता हूँ, इस लाइन को मैं रिमूव कर देता हूँ इस तरह से और इधर वाले का भी इसी प्रकार से मैं रिमूव कर देता हूँ यहाँ से इस तरह से, ठीक है। डिलीट कर दिया मैंने।
इसको सेलेक्ट करेंगे, जी प्रेस करेंगे और यहाँ पर ग्रेडियंट अप्लाई कर देता हूँ। यहाँ पर आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। मैंने रेड कर रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर ब्लैक कर देता हूँ इस तरह से। थोड़ा सा मैं इसको सामने कर देता हूँ, इसको इधर कर देता हूँ लगभग, ठीक है। इसी का सेम मैं यहाँ से कॉपी करके मैं इधर घुमा देता हूँ तो ज़्यादा अच्छा रहना है इस तरीके से लगभग, ठीक है, लगभग ठीक है मेरे हिसाब से। अब मैंने इसको छोटा कर लेनी है। अब यहाँ पर मैं इसी प्रकार से ड्रा कर लेता हूँ और रेड कर देता हूँ पूरे को। इस प्रकार से बन चुका है। इसी का डुप्लीकेट यहाँ पर अप्लाई कर देता हूँ लगभग, ठीक है। कंट्रोल ए कर लेता हूँ और आउटलाइन को नन कर देता हूँ। कंट्रोल ए करके और एक डुप्लीकेट बनाऊंगा। इधर राइट क्लिक करेंगे, ड्रा करके कॉपी हो जाएगा। इसमें आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। चलिए मैं जूम कर लेना है, एडजस्ट करूंगा। इस पर मैं जी प्रेस कर लेता हूं और इस वाले कलर को अप्लाई कर देता हूं इस तरह से। इधर भी इसी प्रकार से सेम कर देता हूं, ठीक है। इधर भी इसी प्रकार से मैं नीचे कर लेना है थोड़ा सा, चलिए ठीक है। इसी वाले कलर को मैं अप्लाई कर देता हूँ यहाँ पर लगभग, ठीक है। इसको मैं कॉपी करके डायरेक्ट डाल देता हूँ, मैं छोटा कर लेता हूँ लगभग, ठीक है। इसको मैं इस प्रकार से सेलेक्ट करके कंट्रोल जी करेंगे और पी प्रेस कर लेना है और इसको इस तरीके से छोटा कर देता हूँ, थोड़ा सा बड़ा करेंगे लगभग, ठीक है। इसको मैं जूम कर लेना है एक बार इस तरीका से लगभग, ठीक है। इस प्रकार से ये बन करके रेडी हो गया दोस्तों। तो यही था आज का छोटा सा ट्यूटोरियल और thank you so much for watching this video.